जय श्री राधा कृष्ण भगवान जी की जय। वैशाख मास महात्म्य की Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से हम आप सभी भक्तों का हार्दिक अभिनंदन करते हैं। वैशाख मास महात्म्य के अध्याय एक से लेकर अध्याय सताईस तक की कथा को आप हमारे चैनल पर सुन चुके हैं। तो आज हम आपको वैशाख मास महात्म्य के अट्ठाईसवें अध्याय की कथा को सुनाने जा रहे हैं। लेकिन उससे पहले एक बात आप ध्यान से सुन लीजिए, वैशाख मास के केवल कुछ ही दिन शेष रह गए हैं। हो सकता है कि वैशाख मास में किसी ने सभी धर्मों का पालन ना किया हो, लेकिन जो वैशाख मास के बाकी बचे हुए दिन हैं, अगर इन दिनों में भी कोई वैशाख मास के सब नियमों का, सब धर्मों का पालन कर ले तो भी उसको वैशाख मास के सभी पुण्य कर्मों का फल मिल जाएगा। संपूर्ण वैशाख मास के सब धर्मों के पालन का फल उसको मिल सकता है। लेकिन करना यही होगा कि वैशाख मास के बाकी बचे हुए दिनों में सब धर्मों का, सब नियमों का पालन किया जाए। विशेष रूप से प्रातः स्नान का नियम सबसे पहला नियम है। वैशाख मास में प्रातः स्नान किया जाता है और उसके बाद वैशाख मास महात्म्य की कथाओं को सुनना, श्रीमद् भागवत महापुराण की कथा को सुनना, यथाशक्ति दान पुण्य आदि करना और पूरी तरह से अपने मन को भगवान के चरणों में लगाना तथा वैशाख मास के इन बाकी बचे हुए दिनों में पूरी तरह से ब्रह्मचार्य के व्रत का पालन करना, ये सब नियम पालन जो हैं वो इस वैशाख मास के बाकी बचे हुए दिनों में जो मनुष्य करता है उसको पूरे वैशाख मास के धर्म के पालन का फल प्राप्त हो सकता है। तो अब हम आपको वैशाख मास महात्म्य के अट्ठाईसवें अध्याय की कथा को सुनाने जा रहे हैं, जो कि इस प्रकार है। प्राचीन समय में राजा बलि और इंद्र का घोर युद्ध हुआ। इंद्र बलि को जीत कर फिर पृथ्वी पर उतथ्य ऋषि के आश्रम में गया। वहां जाकर उसकी मंदगामिनी गर्भिणी पत्नी को सोते हुए देखकर इंद्र काम के वशीभूत होकर बलपूर्वक उसके साथ भोग विलास करने लगा। तब गर्भस्थ बालक ने अपने पैरों से योनि मार्ग को ढक दिया, जिससे इंद्र का वीर्य पृथ्वी पर गिर पड़ा। इस पर इंद्र ने क्रोधित होकर उस शिशु को श्राप दिया कि तू इस कर्म के करने से जन्मांध हो। फिर ऋषि के श्राप से डरकर इंद्र वहां से भागा। उसको भागते देख ऋषि शिष्य हंसने लगे। वह लज्जा के मारे मेरु पर्वत की कंदरा में जा छिपा और वहां बैठकर तपस्या करने लगा। जब इंद्र कंदरा में छुप गया तो राजा बलि ने अपने गुप्तचरों द्वारा सब बातें जानकर स्वर्ग पर आक्रमण करके अमरावतीपुरी को चारों ओर से घेर लिया।
और देवता और दिक्पालों की सब विभूति को अपने अधीन कर लिया और देवताओं का सब राज्य भोगने लगे। उस समय अग्नि आदि सब देवता दैत्यों के अत्याचार से दुखी होकर देवगुरु बृहस्पति जी की शरण में आए हैं और उनको सब वृतांत सुनाया है और कहा है कि राजा बिना हम सब देवता अनाथ हो गए हैं। इस समय हम सब देवता अति दुखी हैं। दैत्यों से दुखी होकर हम सब आपकी शरण में आए हैं। आप हम पर कृपा कीजिए। जिस प्रकार राजा के बिना पृथ्वी पर सब प्रजा दुखी होती है, ठीक ऐसे ही देवराज इंद्र के बिना हम सब स्वर्ग के देवता इस समय दुखी हो रहे हैं। हे देवगुरु बृहस्पति जी, हम सब आपकी शरण में आए हैं। आप ही इस समय हमारे रक्षक हैं। सो आप विचारिए कि स्वर्ग के राजा देवराज इंद्र कहाँ पर गए हैं और वापस कब आएंगे। सब देवता इस प्रकार अपना दुख देवगुरु बृहस्पति जी से निवेदन करने लगे हैं। उस समय देवगुरु बृहस्पति जी के मन में अति दया आई है। तब देवगुरु बृहस्पति जी ने इंद्र का रसातल में बलि को जीत उतथ्य ऋषि के आश्रम में जाना और ऋषि पत्नी के साथ बलपूर्वक भोग विलास करना और शिष्यों से अपमानित होकर कंदरा में छुप जाने का समस्त वृतांत देवताओं को सुनाया और कहा कि इस समय इंद्र शची के सहित वहीं पर गुफा में घुसा हुआ है और अपने किए हुए कर्म पर पश्चाताप कर रहा है। उन्होंने बताया कि हे सब देवताओं, देवराज इंद्र ने जैसा घोर पाप कर्म किया है उसका यही फल होना था। सब देवताओं के राजा देवराज इंद्र को ऐसा पाप कर्म शोभा नहीं देता, लेकिन उन्होंने एक ऐसा पाप कर्म किया है कि इसका फल तो उन्हें भोगना ही पड़ेगा। आज देवगुरु बृहस्पति जी के इन वचनों को सुनकर सब देवता उसी कंदरा में पहुंचे जहां पर देवराज इंद्र विराजमान थे और उसमें बैठे हुए देवराज इंद्र को देखकर सब उनके बल और वीर्य की प्रशंसा विख्यात स्तोत्रों द्वारा करने लगे हैं और देवराज इंद्र को प्रसन्न करने लगे हैं। सब देवता कहने लगे हैं कि हे देवताओं के स्वामी, आपके बिना दैत्यों ने हमें बड़ा क्लेश दिया है, हमें दुख पहुंचा रहे हैं, हम स्थान भ्रष्ट होकर इधर उधर फिर रहे हैं। अब आप चलकर शत्रुओं का दमन करो। हे देवराज इंद्र, स्वर्ग के बिना हम सब देवताओं की शोभा नहीं है। हम सामान्य मनुष्यों की भांति इधर उधर दुख से पीड़ित होकर मारे मारे फिर रहे हैं। अब आप हमारे साथ चलकर हमारी रक्षा कीजिए और स्वर्ग पर पुनः अपना अधिकार कीजिए। आज सब देवताओं की ऐसी प्रार्थना को सुनकर देवराज इंद्र कहने लगे हैं कि पर स्त्री गमन के दोष से मेरा बल, वीर्य यश, मंत्र, शक्ति, विद्या शक्ति सब नष्ट हो गई है। इसी कारण मैं यहाँ पर छिपकर निवास कर रहा हूँ। देवराज इंद्र की ये बात सुनकर सबने इंद्र को बल देने का विचार किया। देवगुरु बृहस्पति जी ने कहा है कि हे इंद्र, अक्षय तृतीया को जिसमें स्नान दान आदि से मनुष्यों के हजारों पाप नष्ट हो जाते हैं और बल, वीर्य तथा ऐश्वर्य बढ़ता है, इससे तुम इस दिन स्नान आदि करो, सब धर्मों का पालन करो। इससे अवश्य ही भगवान की तुमको कृपा मिलेगी। आज देवगुरु बृहस्पति जी के इन वचनों को सुनकर देवराज इंद्र ने अक्षय तृतीया को स्नान आदि करके सब धर्मों का पालन किया है, दान पुण्य आदि किया है तथा वैशाख मास में जितने भी धर्म बताए गए हैं उन सब का भक्ति भावना से पालन किया है। तब इन धर्म कार्यों के करने से उनके बल, वीर्य आदि सब पहले की तरह बढ़ गए हैं तथा पर स्त्री गमन दोष भी नष्ट हो गया। अब देवराज इंद्र पहले की तरह शोभायमान होने लगे हैं। ऐसी अवस्था में देवराज इंद्र ने सब देवताओं की सहायता से दैत्यों को जीतकर स्वर्ग पर अपना अधिकार प्राप्त किया है और सब देवताओं के साथ अमरावतीपुरी में प्रवेश किया है। तभी से ये अक्षय तृतीया जगत में प्रख्यात है। अक्षय तृतीया को किए जाने वाले पुण्य कार्य से भगवान प्रसन्न हो जाते हैं। जो मनुष्य अक्षय तृतीया को सब धर्मों का पालन करता है उसको जीवन भर सुख शांति आनंद प्राप्त होते हैं और इस जीवन के अंत समय में उसको भगवान के धाम में सदा के लिए स्थान मिल जाता है, अर्थात उसको मोक्ष प्राप्त हो जाता है। तो यहीं पर वैशाख मास महात्म्य के 28वें अध्याय की कथा का विश्राम होता है। तो आज की इस कथा को सुनने के लिए आप सबका हार्दिक धन्यवाद। भगवान श्री राधा कृष्ण जी की वैशाख मास महात्म्य की अनंत कृपा सदा आप सब पर, आपके परिवार पर बनी रहे, इसी मंगल कामना के साथ जय श्री राधा रानी सरकार की जय, श्री कृष्ण भगवान की जय, वैशाख मास महात्म्य की जय। जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।